हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Mission Study पर। जैसा कि फ्रेंड्स हम एम. ए. संस्कृत की क्लासेस चला रहे हैं, तो उसी के पार्ट थ्री में आज हम लेके आए हैं ऋग्वेदस्य विषय वस्तु विस्तारण। ऋग्वेद की विषय वस्तु का विस्तार से वर्णन कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, तो प्लीज़ इसे जल्दी से जल्दी शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। And don't forget to press the bell icon. Rigveda विषय वस्तु विस्तारण। ऋग्वेद का गौरव सबसे अधिक माना जाता है। पाश्चात्य दृष्टि से ऋग्वेद भाषा तथा भाव की दृष्टि से अन्य वेदों से नितांत प्राचीन है। ऋग्वेद को सबसे प्राचीन माना जाता है, अतएव विशेष उपयोगी माना जाता है। भारतीय दृष्टि से भी ऋग्वेद का अभ्यहृतत्व, पूजनीयता सर्वत्र स्वीकार किया जाता है। पुरुष सूक्त में सहस्र शीर्षा यज्ञ रूपी परमेश्वर से ऋचाओं का ही आविर्भाव सबसे पहले बताया गया है। ऋग्वेद विभाग। ऋग्वेद के दो प्रकार के विभाग क्रम है। पहला क्रम है अष्टक क्रम। समस्त ग्रंथ आठ अष्टकों में विभक्त किया गया है। प्रत्येक अष्ट में अष्टक में आठ अध्याय हैं। इस प्रकार पूरा ऋग्वेद चौंतीस अध्यायों का ग्रंथ है। दूसरा है मंडल क्रम। ऋग्वेद दो भागों में विभाजित है, दो प्रकार के विभाग हैं, अष्टक क्रम और दूसरा मंडल क्रम। मंडल क्रम दूसरा विभाग अधिक महत्वशील, ऐतिहासिक तथा वैज्ञानिक माना जाता है। ऋग्वेद दस मंडलों में विभक्त है, इसी कारण ऋग्वेद को दस तई के नाम से भी जाना जाता है। ऋग्वेद ऋचाओं की संख्या। ऋग्वेद में ऋग मंत्रों की गणना भी एक विशेष समस्या है, जिसका समाधान प्राचीन तथा अवाचनीय विद्वानों ने भिन्न भिन्न रूप से किया है। ऋग्वेद में ऋग संख्या दस हजार पाँच सौ बावन है। यदि उक्त मंत्रों को नैमित्तिक द्विपदाओं को चतुष्पदा बनाकर गिना जाएगा तो उक्त संख्या में सत्तर मंत्रों की कमी होगी। दस हजार चार सौ बयासी मंत्र ही शेष रहेंगे। भारतीय दृष्टि से इन मंडलों का संकलन तथा विभाजन एक ही व्यक्ति के द्वारा संपन्न किया जाता है। दस मंडलों के ऋषियों के विषय में कात्यायन ने अपनी सर्वानुक्रमणी में लिखा है। कात्यायन ने लिखा है, सर्तार्चिन आधे मंडले अनत्य क्षुद्र सूक्त महासुक्ता मध्यमेषु माध्यमः। ये कात्यायन ने अपनी सर्वानुक्रमणी में लिखा है। ऋग्वेद की शाखाएं। यज्ञ की आवश्यकता को लक्ष्य में रखकर संकलित संहिताओं का पठन पाठन अक्षुण्ण बनाए रखने की उदात्त अभिलाषा से व्यास जी ने अपने चार शिष्यों को उन्हें पढ़ाया।
अब पेल तो ऋग्वेद के शिष्य थे, जैमिनी को सोम का शिष्य माना, वैशंपायन को यजुर्वेद का शिष्य और सुमंतो को अथर्ववेद का शिष्य। तो चार शिष्य थे, व्यास जी ने चार शिष्यों को पढ़ाया, पेल, जैमिनी, वैशंपायन, सुमंतु। पेल ऋग्वेद से हैं, जैमिनी सामवेद से, वैशंपायन यजुर्वेद से, सुमंतु अथर्ववेद से। इन मुनियों ने अपने गुरुमुख से अधित संहिताओं का अपने शिष्य प्रशिक्षकों में खूब प्रचार किया। इन शाखाओं का विस्तृत विवरण पुराणों तथा चरणाव्यूह में किया गया है। भाष्यकार पतंजलि ने ऋग्वेद की इक्कीस शाखाओं का वर्णन किया है। यजुर्वेद की 200 शाखाओं का वर्णन किया गया है। सामवेद की 2000 शाखाओं का वर्णन है तथा अथर्ववेद की छह शाखाओं का वर्णन है। ऋग्वेद की चार शाखाएं ही प्रमुख हैं, शाकल, वाष्कल, आश्वलायन और मांडू। ऋग्वेद की विषय विवेचन। ऋग्वेद धार्मिक स्रोतों की एक अत्यंत विशाल राशि है, जिसमें नाना प्रकार के देवताओं की भिन्न भिन्न ऋषियों ने बड़े ही सुंदर तथा भावभिव्यंजक शब्दों में स्तुतियाँ की हैं तथा अपने अभीष्ट की सिद्धि के निमित्त प्रार्थनाएं भी की हैं। ऋग्वेद में तीन देवता अपने वैशिष्ट्य के कारण नितांत प्रसिद्ध हैं। अग्नि के लिए सबसे अधिक ऋचाएं कही गई हैं। इंद्र विजय प्रदाता देवता होने के कारण सबसे अधिक ओजस्वी तथा वीर रस मंडित मंत्रों के द्वारा संस्तुत है। दसम मंडल की अवांछनीयता। दसम मंडल अन्य मंडलों की अपेक्षा नूतन तथा अवाचीन माना जाता है। दसम मंडल क्या है? अन्य मंडलों की अपेक्षा नूतन तथा अवाचीन माना जाता है। इसका प्रधान कारण भाषा तथा विषय को लक्ष्य कर वंश मंडल से विभिन्नता है। भाषागत विभिन्नता की अब हम बात करेंगे। ऋग्वेद के प्राचीनतम भागों में रेफ की ही स्थिति है। भाषाविदों की मान्यता है कि संस्कृत भाषा ज्यों-ज्यों अवाचीन होती गई है त्यों-त्यों रेफ के स्थान पर लकार का प्रयोग बढ़ता गया है। ये रेफ वाला क्वेश्चन यूजीसी नेट जून 2020 में आ सकता है, मतलब मोस्ट क्वेश्चन है ये जून 2020 के लिए। भाषागत विशिष्टता ब्राह्मणों ग्रंथों की भाषा के समान होने के कारण दस मंडल इन ग्रंथों से कालक्रम में बहुत प्राचीन नहीं प्रतीत होता। छांदोग्य वैशिष्ट्य। प्राचीन अंशों में उपलब्ध छंदों की अपेक्षा दस मंडलों के छंदों में पार्थक्य है। प्राचीन काल में वर्गों की संख्या पर ही विशेष आग्रह या छांद विन्यास में, परंतु अब गुरु लघु के उचित विन्यास पर सर्वत्र विशेष बल दिया गया है।
छंद में दो ही मतलब दो ही वर्णों का यूज होता है, एक तो मात्रिक छंद और एक वाणिक छंद। छंद को दो भागों में बांटा गया है, वाणिक छंद और मात्रिक छंद। देवगत विशिष्टता। प्राचीन देवों के रूप में भी स्वरूप परिवर्तन दृष्टिगोचर होता है। वरुण समस्त जगत के नियंता, सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान के रूप में पूर्व में ही निर्दिष्ट है, परंतु अब उनका शासन क्षेत्र सीमित कर केवल जल ही रह जाता है। दार्शनिक तथ्यों का आविष्कार। इस मंडल में अनेक दार्शनिक सूक्तों की उपलब्धि होती है, जो अपनी विचारधाराओं से आर्यों के तात्विक चिंतनों के विकास की सूचक हैं। विषय की नूतनता। इस मंडल में भौतिक विषय से संबंध तथा आध्यात्मिक विचारधारा से संचालित अनेक सूक्त उपलब्ध होते हैं। इसी के साथ आज का हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। Thanks for watching.